नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार को कर्नाटक के धारवाड़, शिराहट्टी और हंगल में जनसभा को संबोधित किया। धारवाड़ में शाह ने भाषण की शुरुआत कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जहरीला सांप बताए जाने वाले बयान से की। शाह ने कहा, कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे मोदी जी की तुलना काले सांप से करते हैं। कभी ये कांग्रेस वाले कहते हैं कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी, कभी सोनिया गांधी मोदी जी को मौत का सौदागर कहती हैं। कांग्रेस वालों की मति मारी गई है। मोदी जी को आप जितनी गाली दोगे कमल उतना खिलेगा। उन्होंने कहा कि एक तरफ राहुल गांधी की लीडरशिप में कांग्रेस पार्टी है और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भाजपा। ये चुनाव तय करेगा कि अगले पाँच साल तक डबल इंजन की सरकार कर्नाटक को आगे ले जाएगी या कांग्रेस की सरकार कर्नाटक को पीछे ले जाएगी। कर्नाटक के किसान ज्वार बोते हैं। कांग्रेस ने सत्तर सालों में ज्वार को एमएसपी पर नहीं खरीदा था। भाजपा सरकार ने ज्वार को एमएसपी पर खरीदा और किसानों की कमाई बढ़ाई। रिवर्स गियर वाली कांग्रेस सरकार ना युवाओं का भला कर सकती है, ना किसानों और ना ही दलितों का। नवलगुंद में कांग्रेस ने किसानों पर लाठियां और गोलियां चलाई थी। कांग्रेस ने धर्म के आधार पर आरक्षण दिया। उन्होंने मुस्लिमों को आरक्षण दिया जो असंवैधानिक है। भाजपा ने कांग्रेस की गलती सुधारी है। शिरहट्टी में जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कांग्रेस पर दलितों के अपमान का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि संविधान बनाने वाले बाबा साहेब का कांग्रेस ने हमेशा अपमान किया। जब तक कांग्रेस पार्टी रही बाबा साहेब को भारत रत्न नहीं मिला। कांग्रेस सरकार जाने के बाद बाबा साहेब को भारत रत्न सम्मान दिया गया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।